बिल्कुल मिठाई की दुकान जैसा ब्रेड पकोड़ा बना रहे हैं, देखिए कितना नरम बना है। और मेरे चटोरों कैसे हुआ आप? कम से कम ऑयली बनेगा, बहुत सारे टिप्स शेयर कर रहा हूँ, तो चलिए बनाते हैं ब्रेड पकोड़ा। ब्रेड पकोड़ा की फिलिंग के लिए मसाला को जमा करते हैं, वरना इसके जलने का डर रहता है एक एक डालते हैं तो। तो एक बोल में मैंने एक चम्मच कुटी हुई Saunf ली है, एक चम्मच कुटा हुआ धनिया। अब बाकी के मसाले, मसाले वाली चम्मच होती है ना, मसाले दाना वाली, वो आधा चम्मच के बराबर होती है। तो आधा चम्मच Dhania Powder, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच Garam Masala, आधा चम्मच काला नमक, अमचूर वो भी आधा चम्मच है, नमक टेस्ट हिसाब से, आधा चम्मच Kasoori Methi, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर और थोड़ी सी काली मिर्च। ये सारे मसाले हो गए, इनको अच्छी तरह एक बार मिक्स करेंगे। अब जो जलने का डर था ना कढ़ाई में, वो कम हो गया है। तो कढ़ाई गरम करते हैं। कढ़ाई में डलेगा दो बड़े चम्मच तेल। तेल जैसे ही थोड़ा सा गर्म होता है, एक कटी हुई हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा, दोनों को एक बार फ्राई करना है मीडियम फ्लेम पर। इसी के साथ में मसाले भी डाल देंगे जो हम लोग ने मिलाए थे। मसाले में तेल की कोटिंग करनी है पहले। मसाले में तेल चढ़ गया है तो अब इसमें मटर डालते हैं। ये मैंने फ्रोज़न मटर इस्तेमाल करे दो बड़े चम्मच के आसपास। कच्चे मटर भी ले सकते हैं, जो हम लोग ताज़ा छीलते हैं ना वो वाले, वो भी इतने ही ले सकते हैं। उसी के साथ में थोड़ा सा पानी डाल दीजिएगा। फ्लेम को एकदम लो रखना है और मसाले और मटर को भूनना है जब तक मटर नरम ना हो जाए। तीन चार मिनट लग जाती है। अगर ऐसा लग रहा है कि मसाले जलने का डर है तो पानी डाल सकते हैं, लेकिन बिना पानी के भुने हुए मसाले का टेस्ट कमाल का आता है। आप देख सकते हो मटर नरम होने लग गए हैं बिल्कुल। अब हम लोग इसमें आलू डालेंगे। ये मैंने चार मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू इस्तेमाल किए हैं। इससे आठ ब्रेड पकौड़े बन जाते हैं। अब बस आलू को मिक्स और मैश करना है मसालों के साथ मीडियम फ्लेम पर। एक मिनट के आसपास लग जाती है। ये लो, आलू के चंक्स गायब हो गए हैं, अपनी फिलिंग पूरी रेडी है। जब तक ये थोड़ी सी ठंडी होती है तब तक कोटिंग का काम करते हैं जो बेसन की होती है। यहाँ पर मैंने बोल में दो कप Bombay Besan इस्तेमाल किया है। जो नॉर्मल चक्की बेसन होता है ना, वो थोड़ा सा मोटा होता है तो कोटिंग इवन नहीं होती है और तेल अंदर चला जाता है ब्रेड पकोड़ा के। इसी वजह से बाज़ार वाले Bombay Besan इस्तेमाल करते हैं। चक्की बेसन से ब्रेड पकौड़े ऑयली बनते हैं। Bombay Besan के साथ में मैंने एक चम्मच अजवाइन ली है, थोड़ा सा चूरा कर दिया उसका, नमक टेस्ट हिसाब से, और Baking Powder इसमें डलेगा थ्री फोर्थ टी स्पून। खाने का सोडा या सोडा बाइकार्ब या मीठा सोडा से बहुत बार ऑयली बनते हैं ब्रेड पकोड़े, और Baking Powder से मैंने जितनी बार बनाया कभी ऑयली नहीं बना। तो आप ऐसे ज़रूर ट्राई करना। इन सभी को एक बार मिक्स करना है। उसके बाद हम लोग इसमें पानी डालकर बैटर बनाएंगे। पहले आप इसकी टेक्सचर देखिए, Bombay Besan कितना पतला होता है।
तो पानी की क्वांटिटी वन कप इस्तेमाल करनी है, एक बार में सारा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा कर कर डालकर इसका बैटर बनाएंगे। फिर से यहाँ पर देख सकते हैं कि कितने लम्स बन गए हैं। Bombay Besan बहुत पतला होता है, कॉर्नफ्लावर जैसा। कोई बात नहीं, इसमें थोड़ा सा पानी डालकर अच्छी तरह फेंटेंगे, सारे लम्स गायब हो जाएंगे। दो मिनट कम से कम इसको फेंटना है, लम्स आए या ना आए, फेंटना ज़रूरी है। तो मैंने एक कप से थोड़ा सा कम पानी इसमें डाला है, एकदम गाढ़ा बैटर बना है अभी ये। इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देते हैं। 10 मिनट बाद देखिए कितना गाढ़ा हो गया। और अब इसमें और पानी डालकर इसका बहने वाला बैटर बनाना है, ना पतला ना गाढ़ा। अगर गाढ़ा बैटर रहेगा तो ब्रेड टूट जाती है कोटिंग करते समय, और पतला बैटर रहेगा तो ऑयली बनेंगे ब्रेड पकौड़े। पानी के साथ ही में मैंने यहाँ पर एक चम्मच तेल भी डाला है। ये एक टेबलस्पून तेल डालकर एक फाइनल मिक्स कर दिया और बैटर अपना रेडी है। और मिलाना पड़े तो फ्राई करने से पहले इसमें पानी मिला लेंगे। अभी ब्रेड की सैंडविच बनाते हैं। ब्रेड की सैंडविच के लिए यहाँ पर मैंने सैंडविच ब्रेड इस्तेमाल करी है। थोड़ी सी अगर पुरानी ब्रेड हो, चाहे एक दिन पुरानी ब्रेड हो तो बढ़िया रहती है। आप देख सकते हो ज़्यादा नरम नहीं है ये ब्रेड। एक बार के लिए मैंने ये चार स्लाइस ले ली, इनमें दो में हम लोग हरी चटनी लगाएंगे। चटनी भी थोड़ी गाढ़ी होनी चाहिए। चटनी अगर पतली रहेगी तो ब्रेड उसको सोस लेगी, एब्जॉर्ब कर लेगी। ये हरी चटनी और चाशनी वाली लाल चटनी की रेसिपी देखनी है तो बताना ज़रूर से। मैंने दो स्लाइस में हरी चटनी लगा ली, अब बाकी दो में हम लोग खट्टी मीठी चाशनी वाली इमली की चटनी लगाएंगे। चलो भाई लोग, चटनी वाला काम हो गया। अब हम लोग इसमें आलू मसाला देखते हैं। आलू मसाला हरी चटनी के ऊपर लगा रहा हूँ, बहुत बार लाल चटनी के ऊपर लगाते तो वो फिसल जाता है। अगर आपको पूरा ही मिठाई दुकान और हलवाई स्टाइल में बनाना है तो दोनों लाल और हरी चटनी वाली लेयर में थोड़ा-थोड़ा आलू का मसाला और बीच में पनीर की लेयर रख सकते हैं। आलू फैल गया, अब ये पूरा रेडी है। दूसरी ब्रेड से इसको कवर करेंगे और इसको अब कट करना है। बहुत सारे दुकान वाले इसको पूरा ही फ्राई कर देते हैं और बाद में कट करते हैं। घर में वो पॉसिबल नहीं हो पाता है, इसलिए मैं इसको पहले ही कट कर रहा हूँ। चार सैंडविच मैंने बनाई थी, अभी आठ टुकड़े रेडी है, मतलब आठ ब्रेड पकौड़े बनने के लिए तैयार है। बैटर चेक करते हैं। मैंने थोड़ा सा और पानी मिलाया था इसमें, बिल्कुल ऐसे बहने वाला होना चाहिए। तेल भी थोड़ा मीडियम हाई गर्म होना चाहिए शुरू में, क्योंकि बड़ी सारी ब्रेड की पीस जब तेल में जाती है तो तेल ठंडा पड़ जाता है। तो टेस्ट करने के लिए अपनी उंगली से थोड़ा सा बैटर तेल में डालेंगे, वो एक बार में ऊपर आ जाना चाहिए। चलो तेल भी रेडी है। अब हम लोग सैंडविच को लेंगे, अच्छी तरह इसको कोट करेंगे। अभी कोटिंग के समय आपको पता चल जाएगा कि बैटर गाढ़ा है या पतला है। अगर गाढ़ा बैटर होता है तो कोटिंग ही नहीं होती है आसानी से। ये सही से हो गया। अब हम लोग इसको तेल में डालकर फ्राई करेंगे।
मीडियम फ्लेम मैंने रखी है यहाँ पर और गरम-गरम तेल हम लोग को ब्रेड पकोड़ा के ऊपर डालना है। मैंने यहाँ पर बड़ी सारी आयरन की कढ़ाई ली है जिसमें तेल कम है। ऐसी अगर कढ़ाई हो तो फ्राई करना बहुत आसानी से हो जाता है। ये इसलिए क्योंकि जब हम लोग गरम-गरम तेल डालते हैं ना तो तेल बाहर ना आए। तो मीडियम फ्लेम पर इसको फ्राई करेंगे जब तक ये लाइट गोल्डन ना हो जाए। ये देखिए बिल्कुल हलवाई की दुकान जैसा लग रहा है ना। अपना ब्रेड पकौड़े बिल्कुल रेडी है, बिल्कुल ऐसे ही सारे बना लूँगा। ब्रेड पकोड़ा बनाने के लिए बस कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। ब्रेड अगर एक दिन पुरानी हो तो बढ़िया रहेगा, बड़ी कढ़ाई में कम तेल हो तो तेल बाहर नहीं निकलेगा, बॉम्बे बेसन रहेगा तो कोटिंग इवन होगी और बैटर मीडियम रहेगा तो सही से कोटिंग हो जाएगी। इन सारी चीज़ों का ध्यान रखने से एकदम मस्त ब्रेड पकौड़े बनते हैं। अब बस इसको कट करके सर्व करेंगे। देखिए कितने नरम बने हैं। ऊपर से चाट मसाला डालना है और ब्रेड पकौड़े खाने के लिए एकदम रेडी है। तो कैसी लगी ब्रेड पकोड़ा की रेसिपी दोस्तों? अगर अच्छी लगी तो लाइक बटन, नहीं अच्छी लगी तो डिसलाइक बटन, और ऐसी कौन सी मिठाई दुकान की रेसिपी देखनी है कमेंट ज़रूर से करना। आज के लिए इतना ही।